Hello, what's up guys? My name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to connect your backend with the database in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा मेरे चैनल Thapa Technical पर। बताना चाहूंगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज फाइनली हमारा जो ये Backend है उसको हम ऑनलाइन डेटाबेस के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। एंड बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है क्योंकि गाइस प्रीवियस जो मेरे प्लेलिस्ट है वहाँ पे मैंने I think CMD नहीं तो मैंने mongodb में कॉम्पास जो कि हमारे लोकल सिस्टम पे ही था, you know outside my system को इसको यूज नहीं कर सकता था। बट now अब हम इसको ऑनलाइन mongodb का जो एटलस है वहां पे कनेक्ट कर देंगे, जिससे गाइस कोई भी दुनिया में इसको यूज कर सकता है, डेटा को गेट एंड फेच कर सकता है, ठीक है। एंड आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। एंड I know आप में से बहुतों ने रिक्वेस्ट भी किया था कि हम mongodb Atlas पे कैसे डेटा को स्टोर कर सकते हैं। सो देखिए Backend को you know database से कनेक्ट करने का क्या फायदा होता है एंड ये हमें क्यों करना चाहिए वो पहले मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, then हम इसको आगे कैसे कनेक्ट करना है वो देखेंगे, ठीक है। आपको जैसे याद होगा गाइस ये मेरा मेन एप्लीकेशन है, प्रोजेक्ट है जो हम through out this series complete करने वाले। फिलहाल अभी हमने खाली Backend देखा, फ्रंट एंड को टच भी नहीं किया। लेकिन डेटाबेस हमें क्यों चाहिए, क्यों mongodb Atlas का यूज करने वाले, मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए ऑलरेडी मैंने रजिस्ट्रेशन कर चुका है, यूजर ने लॉगिन कर चुका है एंड then जब यूजर लॉगिन कर लेता है तो हम यूजर का डिटेल्स इस तरीके से दिखाते हैं। ये जो सभी के सभी डेटा मुझे जो दिखाई दे रहा है Vinod Bahadur Thapa test sixty three at the rate, ये जो कुछ भी है अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला जो यूजर है टेस्ट सिक्सटी थ्री, ये सभी के सभी डेटा जो मेरे डेटाबेस पे स्टोर्ड है उस डेटा को मैं यहाँ पे गेट कर रहा हूँ। सो, हमारा डेटाबेस का होना बहुत जरूरी है जहां पे हम अपने डेटा को स्टोर करने वाले हैं, ठीक है। तो आज उसी डेटाबेस को हम अपने एप्लीकेशन के साथ, फिलहाल तो अभी हम सिर्फ Backend देख रहे हैं, उसके साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन फिर भी एक एग्जाम्पल दे देता हूँ कि क्या होता है फायदा एंड कैसे स्टोर होता है। देखो ये सपोज मेरा कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म है, यूजर ने जब रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉग इन किया होगा तो हमने वैलिडेशन किया, हमने ऑथेंटिकेट किया कि यूजर जेन्युइन है या नहीं, and if it is genuine so guys उसका जो भी नाम, ईमेल एंड फोन नंबर हम यहाँ पे ऑटोमेटिक फेच करने वाले वो आगे देखेंगे। एंड this is, and अब मैं I think fourth नहीं, I think मेरा ये थर्ड है, <laughs> तो मैं इस तरीके से लिख के इसको send a message and the moment मैं सेंड अ मैसेज कर देता हूँ, बूम गाइस आप देख सकते हो मैसेज सेंड, मैसेज जो हमने लिखा था वो डिलीट हो जाता है because in future में भी इसको और मैसेज सेंड करना रहा, you know. अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ एंड आप देखोगे गाइस बहुत ज़्यादा डेटा है तो मुझे नेक्स्ट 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 करना पड़ेगा and I think now all perfect. एक और बार नेक्स्ट एंड गाइस अब आप बहुत अच्छे से देख सकते हो 63 यही है। मैसेज पे क्लिक करता हूँ एंड ये अभी देखो this is my third MERN video. कैसा लगा आपको? ये है ना ऑसम। सो ये है आपका डेटाबेस एंड डेटाबेस में इस तरीके से डेटा स्टोर होता है एंड यहाँ से हम डेटा कैसे फेच करते हो तो आपको आगे पता चल जाएगा। लेकिन डेटाबेस में डेटा स्टोर करने से पहले हमें हमारा ये जो डेटाबेस है इससे कनेक्ट करवाना पड़ेगा। तो वो जो कनेक्शन कैसे होगा जिससे यहाँ पे मैं कुछ भी you know send करूँ या कुछ भी करूँ वो यहाँ पे स्टोर हो जाए, वो आज हम देखने वाले। ठीक है, सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताना चाहूंगा अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड एक और अपडेट देना चाहूंगा गाइस, अभी तक अगर आपने मुझे Instagram में भी फॉलो नहीं किया तो गाइस प्लीज कर लीजिएगा। मुझे ज्यादा नहीं खाली टेन के फॉलोअर्स चाहिए ताकि मैं अपने वीडियोस के लिंक भी यहाँ पे शेयर कर सकूं। एंड एक और बेस्ट पार्ट है कि इसमें मैंने टेलीग्राम का जो ऑफिशियल मेरा जो ग्रुप है उसको मैंने ऐड कर दिया, बिल्कुल फ्री है, आप यहाँ पे जरूर ज्वाइन कीजिएगा। 500 से ज्यादा मेंबर्स ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं। सो गाइस आप भी ज्वाइन कर लीजिएगा एंड हम सब मिलकर एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। एंड प्लीज टेन के फॉलोअर्स कर दीजिएगा, इस मुझे बहुत खुशी होगी। ऑलराइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आप देख सकते हो कि अभी तक थ्रू आउट this series हमने कितना कुछ समझ लिया। हमने राउटिंग क्रिएट कर चुका है, हमने मिडिलवेयर समझ लिया था, राइट। इसको फिलहाल के लिए अभी मैं यहाँ से हटाता हूँ, एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ से इसको मैंने हटाया। तो गाइस आज हमें देखना है कि अब हम कनेक्शन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, एक सेकेंड, इसको मैं हटा के डायरेक्टली यहाँ पे मैं mongodb कॉम्पास लिखूँ, <laughs> सॉरी not compass. तो गाइस सिंपली mongodb.com पे आपको आना है, ठीक है। मैं डायरेक्टली दिखाता हूँ इसका होम पेज कैसा दिखता है। सो गाइस आपको इसका जो होम पेज है वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा। ट्राई फ्री है, साइन इन है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो log in. Obviously guys already have an account तो है नहीं, तो स्टार्ट फ्री पे आप क्लिक कर दीजिए। एंड the moment आप स्टार्ट फ्री पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपको लॉग इन करना होगा, I mean registration करना होगा। जैसे हमारे एप्लीकेशन पे पहले हमें रजिस्ट्रेशन then log in करना रहता है ना, उसी तरीके से यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन है। आप इसको अच्छे से फिल कर लीजिए, ठीक है, पासवर्ड अच्छा रखना। एंड then जब आप इसको रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो सिंपली साइन इन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइस आपको लॉग इन करना है। सो गाइस वंस आपका लॉगिन हो जाए तब आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा। शायद इतना ये सब ना दिखाई दे क्योंकि ऑलरेडी मेरे क्लस्टर्स बने हुए। लेकिन अब हमें क्या करना है, देखो यहाँ तक तो अब हम आगे, अब प्रोसेस क्या आप बहुत ही ज्यादा ध्यान से आप देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी आप कोई भी न्यू एप्लीकेशन क्रिएट करोगे या कोई भी नया प्रोजेक्ट क्रिएट करोगे तो एक चीज याद रखना, आपको न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। बेसिकली यहाँ पे जाके आपको एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए इस जगह पे, यहाँ पे आप देख सकते हो एक न्यू प्रोजेक्ट आपको क्रिएट करना है, सिंपल, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ and I think by default आप लोगों का यहाँ पे क्या रहेगा गाइस वो मुझे <laughs> याद नहीं आ रहा, सॉरी। आप नीचे कमेंट जरूर कर दीजिएगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने दो बना चुका है। लेकिन जो भी हो आपको यहाँ पे आके एक न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है, सिंपल। जब आप एक न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा, project names have to be unique. चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मर्न यूट्यूब, ठीक है। मैंने क्या लिख दी गाइस, एम ई आर, मैंने सब मैंने स्मॉल में लिखा है, मैं कुछ फालतू का एक्स्ट्रा नहीं चाहता। Alright, this is it now. Add a members, नहीं मुझे कुछ मेंबर्स नहीं चाहिए, आपका जो भी दिखाई देगा आपको सिंपली क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना, दिस इज इट. तो आपने एटलीस्ट एक प्रोजेक्ट आपने क्रिएट कर लिया है ना, उस प्रोजेक्ट के अंदर आपको अपना न्यू क्लस्टर बिल्ड करना पड़ेगा। ये देखो ये ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। सो बिल्ड अ क्लस्टर, इस पे आपको क्लिक कर देना है। And there are three options, obviously free वाले में जाएंगे <laughs> you know. सो आपको इस तरीके से सिलेक्ट करना है। एंड ये जो ऑप्शन है लाइक कि कहाँ पे फ्री आपको मिल रहा है, आई मीन किस रीजन के थ्रू कहाँ का डेटाबेस हो रहा है या क्या जो कुछ भी हो रहा है वो गाइस बाय डिफॉल्ट इसको रहने दो। इवन आपको यहाँ पे मे बी मुंबई, ऑल राइट, हाँ यहाँ पे आप देख सकते हो मुंबई भी दिखता है, लेकिन रहने दो, जो है सो है, अपने को मतलब नहीं, क्योंकि ऑलरेडी ये ऑनलाइन है। ऑनलाइन चाहे कहीं पे भी हो, बस मतलब होना चाहिए कि हम उसको एक्सेस कर सके, वो सिक्योर है, ठीक है। बाकी जो कुछ भी है लीव एज it is, कुछ नहीं करना है। एक सेकेंड यहाँ देख लो सब कुछ, हाँ सब कुछ सही है, कुछ नहीं करना है। अब बस सिंपली क्रिएट क्लस्टर एंड यहाँ पे आपको फ्री दिखना चाहिए, बस इतना याद रखना, पेड वाले पे मत चले जाना, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। ऑल राइट गाइस, now ये वाला जब पोर्शन आएगा ना, अब आपका एक ब्रांड न्यू क्लस्टर या आप कह सकते हो सैंडबॉक्स क्रिएट हो रहा है, you know your cluster is being created. And believe me guys, ये आपका तीन या चार मिनट ले लेगा, डिपेंड करता है अब आपकी सिस्टम की स्पीड क्या है, अगर है भी या नहीं भी तो भी तीन चार मिनट ही लेने वाला है। सो गाइस मैं आपको तीन या चार मिनट के बाद मिलता हूँ। I think guys ये दो तीन मिनट से भी थोड़ा ज़्यादा लेगा ऐसा मुझे लग रहा है। तो मैंने सोचा जब तक हम ये कर रहे हैं, you know हमें अपने डेटाबेस के साथ कनेक्ट करवाना है। एंड अगर आप प्रीवियस देखोगे, लाइक जब हम पीएचपी में काम कर रहे थे, we have a XAMPP, WAMP, LAMP, जिसमें माईएसक्यूएल हो या पोस्टग्रेस हो, जो भी हो, वो हमें उस समय लगता था कुछ ना कुछ लैंग्वेज। तो अगर अब हम मर्न डेवलपमेंट या मर्न स्टैक की बात करते हैं, so there has to be some languages, ठीक है, जिसको हम एज अ डेटाबेस के कैटेगरी में फिट कर सकते हैं। So that is your MongoDB and then Mongoose, ठीक है। तो सबसे पहले तो गाइस आपको ये बताना चाहूंगा, मेरा ये जो फर्स्ट वीडियो प्री रिक्विजिट वाला, इसमें मैंने आपको बताया था कि आपको MongoDB and Mongoose का बेसिक आना जरूरी है, ठीक है। एंड उसमें मैंने प्लेलिस्ट मेंशन किया हुआ है जिसमें मैंने कंप्लीट MongoDB and Mongoose के ऊपर वीडियो बना चुका था। गाइस आप देख सकते हो MongoDB tutorial in Hindi and setting environment path, ये जो पार्ट है ये कंप्लीट इंस्टॉलेशन ऑफ MongoDB, इसको जरूर देखिए क्योंकि आपके सिस्टम में MongoDB का इंस्टॉल होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। मैं वापस इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाने वाला क्योंकि ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। So part one, part two and part three Mongoose I mean MongoDB का ये जरूर चेकआउट कीजिएगा। Mongoose का तो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। सो ये तीन वीडियो बहुत ही ज्यादा कंपलसरी, क्योंकि जब तक आपके सिस्टम में MongoDB इंस्टॉल नहीं होगा आप उसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कमांड है, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे बस चिपका देना है वंस आपने MongoDB install करने के बाद। एंड अगर आप इस तरीके से मोंगो हाइफन वर्जन लिखते हो एंड अगर आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, it means आपके सिस्टम पे MongoDB install हो चुका है and you are good to go, ठीक है। तो आप वर्जन देख सकते हो, मेरा जो है फोर डॉट फोर डॉट वन है। ऑलराइट गाइस, अब हम एक और बार हमारा क्लस्टर देख लेते हैं। All right guys, finally finally आप देख सकते हो कि हमारा क्लस्टर क्रिएट हो चुका है। एंड उसी बीच मैंने आपको MongoDB को कैसे इंस्टॉल करना है उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। देखो वंस आपका इतना काम हो जाता है, अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि आपका एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया था, that is your MERN YouTube. उसके अंदर आपने एक न्यू क्लस्टर क्रिएट कर लिया जहां पे आपके सारे, I mean आपका जो प्रोजेक्ट का सभी डेटा इसके अंदर होने वाला है। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो we have a connect and then we have a collection. तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये जो कलेक्शन दिखाई दे रहा है आप इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। कलेक्शन पे आपको चलिए, यहाँ पे गाइस अब आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। अब simply add my own data, आप देख सकते हो क्रिएट डेटाबेस। यहाँ पे अब आपको अपना जो ये मेन एप्लीकेशन जो हम क्रिएट करें उसका डेटाबेस का नाम देना है।
मैं यहाँ पे दे देता हूँ मर्न स्टैक, सिंपल मैंने क्या नाम दे दिया, मर्न स्टैक, ये मेरा जो डेटाबेस का नाम है। कलेक्शन का नाम गाइस आप दो ना दो तो भी चलता है, लेकिन बिना कलेक्शन के नाम दिए बिना ही यहाँ पे मैं क्रिएट पे क्लिक कर ही नहीं सकता। I don't know क्यों, लेकिन मैं नहीं क्लिक कर सकता। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस सिंपली यूजर्स। मैंने क्या लिख दिया गाइस, सिंपली मैं यूजर्स लिख देता हूँ एंड then create पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। दी मोमेंट मैं ये करता हूँ तो अब आप देखोगे कि मेरा एक न्यू डेटाबेस क्रिएट हो चुका है, that is मर्न स्टैक। उसके अंदर एक न्यू कलेक्शन क्रिएट हो चुका है। अब हम आगे जाके देखेंगे कि क्या इसी के अंदर हमारा you know जो डेटा है वो ऐड होगा या नया बनने वाला, वो आगे देखेंगे। अभी आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आप बस इतना रखिए, वापस क्लस्टर पे क्लिक कीजिए एंड गाइस now ये टोटली अपने अपने ऊपर है, ठीक है। बहुत सभी लोग डायरेक्टली पहले कनेक्ट पे क्लिक करके then जाते हैं, मैंने डायरेक्टली पहले ही कनेक्शन बना दिया, बस मुझे पसंद था वो मैंने बना दिया, ठीक है। सो अब आपको अपना यूजर नेम एंड then आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। पासवर्ड आप कुछ भी लिख दीजिए, फिलहाल मैं अपने खुद का पासवर्ड लिख देता हूँ, इस तरीके से मैं लिख रहा हूँ। एंड गाइस आप अपना ही पासवर्ड लिखिएगा, मेरा नहीं। आप देख सकते हो मैंने विनोद थापा लिखा और ज़्यादा कुछ नहीं है। हाँ बस इसको याद जरूर रखना, यूजर नेम ये है, पासवर्ड ये है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे तो पासवर्ड को कॉपी करके यहाँ पे रख सकते हो, अगर आपको लगे कि नहीं मुझे ऐसा फालतू नहीं चाहिए तो आप ऑटो जनरेट भी करवा सकते हो, ठीक है। लेकिन ऑटो जनरेट किस लिए करवाना जब मैं अपना खुद का लिख सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से Vinod Thapa and then create database user, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दी मोमेंट आपका ये क्रिएट हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था ये स्टेप, अभी आपको पता चलेगा क्यों। Choose a method, choose a connection method, इस पर अब आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे एक वार्निंग दिखाई दे रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन देखो मोंगो सेल से हमने ऑलरेडी देख चुका है, mongodb कॉम्पास हमने ऑलरेडी देख लिया, बट दिस टाइम अब हमें अपने एप्लीकेशन को क्रिएट करवाना है। And this is it guys, simple है। एंड यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ये वाला जो पार्ट है, चाहे तो अगर आप इंक्लूड पे क्लिक करोगे तो सारा का सारा आपको मिल जाएगा, लेकिन हमें उससे मतलब नहीं है। सिंपली इसको कॉपी करना है। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे चल के इसको इस तरीके से रख देता हूँ, ठीक है। एंड दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अब मैं इसको कर दूंगा close, no thanks. Alright guys, तो हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, सेटअप इतना ही था। अभी भी थोड़ा बहुत नेटवर्क एक्सेस एंड ऑल बाकी है, लेकिन चलो फिलहाल अभी इतना इनफ है हमारे लिए, ठीक है। सो गाइस अब हमें क्या करना है, हमें हमारे सिस्टम पे Mongoose को इंस्टॉल करना है ताकि हम कनेक्शन क्रिएट कर सके। बहुत ही ज़्यादा सिंपल, ठीक है। नोड के थ्रू भी कर सकते थे, I mean directly MongoDB के थ्रू भी, लेकिन थोड़ा मुश्किल होता था वहाँ पे। सो आपको लिख देना है, एक सेकंड में डायरेक्टली यहाँ पे, एक सेकंड मुझे आइडिया है, एन पी एम आई, ठीक है, इस तरीके से आई आपको लिखना है। एंड गाइस मैं जानबूझ के एक अभी एक एरर मुझे मिलने वाला है, एक सेकंड में डायरेक्टली यहीं पे चलता हूँ, मुझे एक एरर आएगा, ठीक है। एंड वो मैं जानबूझ के आप लोगों को दिखाना चाहूँगा क्योंकि वो एरर अभी आ ही रहा, बहुतों को आ रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, अभी आपको पता चल जाएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। एक सेकेंड, इसको प्रॉपरली हटाओ, यहाँ पे चलो। एंड आई थिंक मैं मन थापा के अंदर नहीं हूँ यार, मुझे D I R all right perfect server के अंदर जाना पड़ेगा। एंड देन इसको मुझे इस तरीके से करना है एंड देन सर्वर के अंदर मुझे इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा package dot JSON, and guys अब आप देख सकते हो Mongoose का जो करंट वर्जन है, आप ध्यान से देखिए वो मेरा यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अभी आपको पता चल जाएगा कहाँ क्या प्रॉब्लम होने वाला है, ठीक है। वंस आपका ये जो Mongoose अगर इंस्टॉल हो जाता है देन बहुत अच्छी बात है, ठीक है। नोडमॉन, अभी देखो नोड मॉन, अब मुझे अपने एप्लीकेशन को रन करना है एंड this is it. अब मुझे इसको टच भी नहीं करना है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है गाइस, मुझे अब अपने Backend को ये जो जस्ट मैंने you know अपना डेटाबेस क्रिएट किया उससे कनेक्ट करवाना है, ताकि यूजर जो भी डेटा फिल करे मैं उस डेटाबेस पे उसको स्टोर करके रख सकूं, ठीक है। कैसे होगा देखो, एकदम टॉप पे चलना है, it's super duper easy, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले तो कॉन्स डेटाबेस में कांस्टेंट वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे खाली आपको याद है ये जब मैंने दिखाया था एक कोड कॉपी की थी mongodb वाली, सिर्फ मुझे इसको कॉपी एंड then paste, बस यही मुझे चाहिए और कुछ नहीं। एंड this is it, बस मुझे इतना ही चाहिए और कुछ नहीं। खाली यहाँ पे मुझे ये देखो यूजर नेम ऑलरेडी है, मेरा पासवर्ड, ये जो पासवर्ड आपको याद है मैंने यहाँ पे पेस्ट करके रखा हुआ है, copy and then paste, this is it. And यहाँ पे my first database के बदले गाइस हमारा जो एक्चुअल डेटाबेस मैंने क्रिएट किया था वो आपको मिलेगा कलेक्शन के अंदर। मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया था कलेक्शन में, यहाँ पे आप देख सकते हो MERN stack. एंड इसको कर लेता हूँ मैं कॉपी एंड then यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ नहीं, यहाँ पे चल के मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, this is it. यहाँ पे आपको अपना डेटाबेस का नाम, यहाँ पे आपको आपका पासवर्ड एंड then आपका यूजर नेम। हम आगे देखेंगे हम इसको कैसे सिक्योर कर सकते हैं, इन्वायरमेंट वेरिएबल एंड ऑल, लेकिन फिलहाल अभी हमें सिर्फ कनेक्शन चाहिए। Control S save, this is it. अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो Mongoose के थ्रू हम बहुत इजीली कर सकते हैं, ठीक है। टॉप पे मैं चलता हूँ, const, we need to you know require the Mongoose हमारे एप्लीकेशन में। सो इस तरीके से मैं चलता हूँ रिक्वायर एंड then यहाँ पे सिंपली मेरा Mongoose, चलो ठीक है, control S save, this is it. Now it's super duper easy, ठीक है। ऑलरेडी हमने देख ही चुका है गाइस वैसे तो। Mongoose डॉट Connect पे आपको क्लिक कर देना, I mean not click करना, आपको बस सिंपली इस पे विजिट करना है एंड then यहाँ पे इस तरीके से चलना है। एंड then जो सबसे पहला पैरामीटर होगा गाइस वो होगा आपका डेटाबेस का नाम या जो भी डेटाबेस का लिंक है आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड then उसके बाद जो हमारा सेकंड आर्गुमेंट है वहाँ पे हमारा कॉल बैक फंक्शन रहेगा, वो मैं आपको अभी बता दूंगा, ठीक है। आप चाहो तो दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन ध्यान से देखिए यहाँ पे गाइस मैं डायरेक्टली ये जो मेरा डीबी है इसको कॉपी एंड then paste. अब पता गाइस मैं क्या बोल रहा हूँ, with the help of single one line मैं बोल रहा हूँ कि मेरा ये जो एप्लीकेशन है उसको प्लीज मेरा ये जो डेटाबेस है जो ऑनलाइन कहीं तो भी स्टोर्ड है, ऑनलाइन कहीं तो भी है, बस उससे मेरा ये एप्लीकेशन को कनेक्ट करवा दो। एंड this is it. हमें बस उतना ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। लेकिन सिर्फ इतना लिखने से काम बनेगा नहीं, मुझे क्या करना पड़ेगा गाइस, ये जो है ये बेसिकली प्रॉमिस रिटर्न करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे डॉट then, I mean अगर आपको प्रोमिसेस नहीं मालूम एंड then आपको शायद फिर एसिंक अवेट भी नहीं मालूम होगा, कोई बात नहीं, it's perfect, it's totally normal. लेकिन मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। It's super duper easy. Promise का सिंपल मतलब होता है कि वंस आपने प्रॉमिस किया कि इतने दिनों के बाद मैं ये काम करके आपको दिखाऊंगा, तो गाइस उसका जो आउटपुट होगा वो सिर्फ दो ही होगा, इधर रिजेक्टेड इधर फुलफिल्ड। मतलब या तो वो प्रॉमिस को निभाएगा या तो नहीं निभाएगा। यहाँ पे भी सेम वही है, अगर आप कनेक्शन करना चाहते हो you know तो इसके दो ही आउटपुट होगा, या तो कनेक्शन होगा या तो कनेक्शन नहीं हो पाएगा। तो प्रोमिसेस की मदद से वो जो दो रिजल्ट है, इधर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, that is इधर फुलफिल्ड और रिजेक्टेड, उसको हम बहुत इजीली गेट कर सकते हैं। सो then जब भी आप लिखोगे it means कि वो फुलफिल्ड हुआ या नहीं, ठीक है। बेसिकली जब भी अगर वो फुलफिल्ड हो गया, मतलब कनेक्शन सक्सेसफुल हो गया, तो मैं यहाँ पे सिंपली कनेक्शन पे इस तरीके से चल के लिख सकता हूँ, that is connection successful, ठीक है। स्पेलिंग अगर रॉन्ग है तो प्लीज़ माफ कर देना, कोई नहीं। लेकिन अगर नहीं हुआ कनेक्शन सक्सेसफुल तो मैं उसको कैच भी कर सकता हूँ, ठीक है। एंड इसके अंदर हमारे पास एक और पैरामीटर है that is error. तो मैं सिंपली यहाँ पे चल के कंसोल डॉट लॉग एंड मैं सिंपली एरर पेस्ट कर सकता हूँ, नहीं तो मैं सिंपली यहाँ पे लिख सकता हूँ नो कनेक्शन, कुछ भी लिख सकते हो आपको, ऐसा कुछ नहीं। एंड ये यहाँ पे नहीं चाहिए, ये इधर चाहिए, this is it. तो गाइस देखिए बस इतना ही था आज की इस वीडियो में, इतना सिंपल है। आपको बस करना ये था कि आपको सबसे पहले MongoDB Atlas में रजिस्टर करके then login करना था, then आपको एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करके अपना खुद का एक न्यू then new cluster, अपना डेटाबेस का नाम एंड हमने कनेक्टिविटी के लिए वो पासवर्ड, I mean ये जो यूआरएल था उसको हमने गेट किया, ठीक है। अभी अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, सो गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि डेप्रिकेशन वार्निंग हमें मिल रहा है। इसको हमने ऑलरेडी हमारे प्रीवियस वीडियो में भी समझ लिया था एंड वो डेप्रिकेशन वार्निंग हर बार हमें मिलता ही मिलता है। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए सुपर डुपर ईजी, ये जो पार्ट है डीबी, इसके बाद गाइस आपको एक कॉमा देना है एंड then हमारा जो कॉल बैक फंक्शन जो मैं आपको बोल रहा था, देखिए अब आपका कॉल बैक फंक्शन यहाँ पे आएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे देखो क्या क्या लिखना है आपको, use new URL parser. अब ये हम क्यों लिखते हैं, किस रीजन से लिखते हैं, गाइस आपको इतना उस पर फोकस नहीं करना है, बस आप समझ लीजिए वो जो डेप्रिकेशन वार्निंग हमें जो मिलता है वो ना मिले, बस उसलिए हम ये लिख रहे हैं, सिंपल। एंड then simply ये जो तीन चीज़ें इसको आपको ट्रू रखना है एंड एक चीज़ होगा जो आपको फाइंड एंड मॉडिफाई, इसको आपको फॉल्स कर देना है। मैंने बहुतों को देखा है गाइस, वो ये जो पार्ट है ये लास्ट वाला फाइंड एंड मॉडिफाई, इसको भी वो लोग ट्रू लिख देते हैं, I mean बहुत सभी लोग इसको भी ट्रू लिख देते हैं एंड उनका फिर कनेक्शन प्रॉपरली नहीं हो पाता एंड वो सोचते हैं यार कहाँ गलती हो गई, कहाँ गलती हो गई। तो एक चीज़ नोट करना कि ये जो पार्ट है यूज फाइंड एंड मॉडिफाई, आपको इसको फॉल्स लिख देना है बस, और कुछ नहीं। एंड this is it. अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ, आप देख सकते हो गाइस मेरा जो सर्वर है is running at port number इतना, ठीक है। अभी तक कनेक्शन सक्सेसफुल हमें इसने बताया नहीं है, कोई बात नहीं। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको आप बॉटम पे रख देता हूँ फिलहाल अभी के लिए एंड थोड़ा कम जूम कर देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस सेव वापस एक और बार। अभी मैं इसको रन करता हूँ सबसे पहले तो इसको मैं रन कैसे करूँगा, ऑब्वियसली मैं यहाँ पे चलूँगा, यहाँ पे मैं लिख दूंगा local host three thousand, hello world from this server, ठीक है। एंड अगेन आप देख सकते हो hello world from this server मिलने के बावजूद भी मुझे ना तो ये वाला लाइन का कुछ अता पता है, ना ही ये वाला लाइन का कुछ अता पता है, ठीक है। एंड ये इसलिए हो रहा है इसमें आपको बताता हूँ, देखिए ध्यान से। अब हमें क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे चलना है, आप ये देख सकते हो नेटवर्क एक्सेस, इस पे आपको क्लिक करना है, ऐड आईपी एड्रेस, यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। And now it's totally up to you, add current IP address click करोगे तो आ जाएगा, नहीं तो बेस्ट है अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर, मतलब दुनिया में किसी भी कोने से कोई भी एक्सेस कर सकता है। बस इस पर क्लिक करना ऑटोमेटिकली आ जाता है एंड then आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना। एंड now guys again ये आपका टाइम लेने वाला है, I think ज़्यादा नहीं लगेगा, एक मिनट के अंदर में ये हो जाता है। तो ये जो है ये वाली जो पार्ट, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है।
वंस आपने एक्सेस दे दिया फ्रॉम एनीवेयर, इट मीन्स कि अब ऑल राइट गाइस आप देख सकते हो नो कनेक्शन। नो कनेक्शन वो मुझे इसलिए दिखाई दे रहा था क्योंकि मैंने अभी तक मेंशन ही नहीं करवाया था कि हम इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अभी जस्ट नेटवर्क एक्सेस पे आके मैंने किसको सिलेक्ट की, अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर वाला जो ऑप्शन था उसको। इट मीन्स कि अब मैं अपने सिस्टम से इसको एक्सेस कर सकता हूँ। एंड सिर्फ मैं अपने सिस्टम से नहीं, आप सभी अपने अपने सिस्टम में कहीं से भी आप इसको एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा सा समय लेगा। All right guys, now it's active, ये एक्टिव हो चुका है एंड आई रियली होप अब मजा आने वाला है हमें, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, थोड़ा सा टाइम लेगा स्टार्टिंग में। मैं यहाँ पे चलता हूँ, वापस इसको कर देता हूँ रिफ्रेश। मैं यहाँ पे चलता हूँ अबाउट पे, all right forward slash about वाले पेज पे, आई थिंक मिडलवेयर होगा वहाँ पे कहीं तो भी, about and boom guys, see connection successful. This is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आपका कनेक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। तो जब तक आपको ये मैसेज ना आए कनेक्शन सक्सेसफुल, इट मींस कहीं ना कहीं आपका कुछ गड़बड़ चल रहा है, अभी तक आपने प्रॉपरली कनेक्शन नहीं करवाया। सो जो जो स्टेप मैंने आपको बताया गाइस, अगर आपको लगे तो वापस वीडियो को बैक करिए, ध्यान से देखिए, ठीक है। अपने अपने तरीके हैं करने के, लेकिन मैंने जो तरीका आपको बताया वो एकदम बेस्ट है। एंड मैंने एक चीज़ आपको बताया भी था, कलेक्शन में जब हम क्रिएट करते हैं, मैंने देखा कि गाइस ये जो हमें जो, अ, यू नो कलेक्शन क्रिएट करना पड़ता है, डेटाबेस तो हमने क्रिएट कर लिया, लेकिन साथ में ये जो कलेक्शन हमने क्रिएट किया था, बहुत बार मैंने ऐसे देखा कि जब मैं अपने एप्लीकेशन के थ्रू जब फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ तो उस समय एक नया खुद का ही क्रिएट हो जाता है, तो हमें मे भी उस समय इसकी नीड नहीं होगी तो हम इसको डिलीट कर देंगे। लेकिन फिलहाल एज इट इज रखिए, आपका मेन होगा नेटवर्क एक्सेस प्रॉपर देना है आपको। अपना क्लस्टर में जब आप कनेक्ट करने जाओगे आपको अपना user name, password and then आपका डेटाबेस का नाम, ये जो भी है इसको एकदम प्रॉपरली फिल करना है। एंड ये चारों चीज़ों को ध्यान में रखिए, यू नो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ये इसको आपको फॉल्स देना है, ठीक है। एंड बाकी तो सिंपल है, प्रोमिसेस था इतना, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। And I really hope guys आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। वन मोर टाइम बताना चाहूंगा गाइस, अगर कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट जरूर कर लीजिएगा। एंड आपको तो याद ही है, अभी Instagram पे मैंने ऑफिशियल टेलीग्राम का लिंक ऐड कर दिया, तो आप यहाँ पे भी ग्रुप पे भी जाके अपना डिस्कशन कर सकते हो कि अरे यहाँ पे कनेक्शन नहीं हुआ, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुआ कि नहीं, इस तरीके से, ठीक है। एंड गाइस प्लीज टेन के फॉलोअर जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूंगा गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。